पुम्किन है ही नहीं और इस तरह से पैदाईश से पहले और पैदाईश के बाद बहुत सारे आहतियाद भी बताए जाते हैं जिसमें से अकसयत illogical होते हैं मैं यह नहीं कह रही हूँ कि आहतियाद नहीं करना चाहिए वो रहतियाद जो डॉक्टर बता रहा है वो तो जरूरी तौर्ट पे करना चाहिए क्योंकि वो medical point of view से बिल्कुल सही है उस बच्चे के लिए भी और उसकी मा के लिए भी लेकिन हमारे घर के बड़े अपनी experience की पैसे से बहुत सारे रहतियाद बताते हैं ऐसा करो उसका अच्छा असर पड़ेगा ऐसा नहीं करो उसका बुरा असर पड़ेगा एक example से संजाना चाहती हूँ कहते हैं कि नारियल के बीच के साथ अगर साफेद फूल खा लोगे तो अल्लह सुभाना ताला फर्जन से नावाज़ेगा अल्ला हुआ अकबर ये अब हम डिसाइड करेंगे कि हमें क्या चाहिए ये तो अल्लह के अख्तियार में ना अभी आपको हदीस में बताया है कि अल्लह सुभाना ताला तै कर चुका होता है कि बेटा हो या बेटी वर्द हो या औरत और फिर पेदाईश के बाद हिफाज़त के सिलसिले में लोहे का समान या दुनिया भर की चीज रखने की जो रिवाज है उससे तो आप सब बहु भी वाकिफ होंगे यानि लोहे की सुई, कैंची, ताला रख दो और माँ और बच्चे दोनों मेहफूज रहेंगे मेरे तो ये समझ में नहीं आता कि लोहे की पूरी तलवार भी जंग के मैदान में तब तक बेकार है जब तक कि उसको उठा के चलाने वाला अपनी हिफाज़त के लिए चलाए नहीं और यहां हम क्या करते हैं कि बस उसके पास में सुई, ताला, कैंची, चाकू लोहे का समान रख दो बस वो महफूज है कैसे हो सकता है क्या अकल एक्सिप्ट कर रही है इन बातों को और हम इस बात को भी अच्छे से जानते हैं यानि अपनी मखलूब की हिफाज़त के लिए मवज़त आइन अता किये यह वो दो सुरते हैं यानि कुलावजबर बिल्फलक औ कुलावजबर बिल्नास यह वो दो सुरते हैं जिनके माइने, इनके अलफाज के माइने अगर हम पढ़ेंगे तो इस सुरत में अल्लास बंदालने, दुनिया की हर शर्ष से पना मागने की आयत उतारी है खौव रात का अंधेरा पन हो या फिर हसद करने वाले शक्स की हसद हो किसे भी तरह की बुराई हो हर चीज से पना मागी गई है लेकिन हम क्या करते हैं हम मुखज़तायन को तो पढ़ते भी नहीं है ना अपने अमल में लाते हैं उसके बरक्स तावी, गंडा, काला तहिका काला धागा, काली मोती इन तमाम चीजों से हिफाज़त करने की कोशिश करते हैं मुश्रत अमट की हदीश है याफ स 20 एक इस नहीं पास उसक्स आया और उसने हाट में पीतल का कड़ा पहना था तो अभी अफस्यु पहते हैं अफसोस यह क्या है उसने का कम्सूरी दूर करने के लिए पहना है तो अभी चीजिशें नहीं चीज़े हैं नहीं नहीं कर आभा है और ना सिर्फ इस दुनिया के लिए बलकि आखरत के लिए भी अब जरा सोचिए इस दुनिया के लिए तो हम बड़े conscious हैं एक जरा सा नुकसान नहीं होने देते जरा सबजी की दुकान पर भी जाते हैं तो बिल्कुल जितना देया हो उसमें पूरा-पूरा मिल जाना चाहिए क्यों जादा ले रहे हों क्यों खराब दे रहे हों हर चीज की वहस करते हैं एक पांसो की रोट को भी लेते वक हजार बार देखते हैं कि इसमें वो सारे सिम्टम्स दिख रहे हैं जो असली नोट में रहते हैं ये हाल है कि हम अपनी दुनिया के लिए तो बड़े conscious हैं लेक इतना सही हैं और कितना गलत आईएब हम ये जानते हैं कि शरीयत हम से क्या कह रही है इस मौकशे पर यानि आप या आम départ कि की बच्चे की पिदाइश के मौके पर। शरीयत कहती है कि जब कोई नौ्वलूत बचा हो यानि कोई बचा पैदा हो तो उसके दाएं कान में जान और बाएंग कान में अकामत दी जाए और उसे किसी नेक शक्स से खजूर चखाया जाए खजूर का लौब चखाया जाए और उसके लिए बरकत की दुआ किया जाए और शर्ज़त कहती है कि पैदाइश के सातवे दिन अकीका किया जाए अकीका एक्चली उस जानवर को कहा जाता है जो किसी बच्चे के पैदाइश के साथवे दिन जबा किया जाता है यानि साथवे दिन जो सब्का के तोर पर जबा किया जा रहा है उस जानवर का नाम अकीका है साथवे दिन किया तभी अकीका है बाद में किया तो अकीका नहीं है और क्या कहा कि बचे का सर मुनाए और बाल के बराबर के हम वजन सोना या चांदी सबका करें अबुदाउद की अदीस है अबुदाउद बाब नमबर 459 हदीस नमबर 1065 में आप सुल्दी सलम ने फरमाया कि हर लड़का अपने अकीके के बदले गिर्वी है उसकी तरफ से जिबा किया जाए और सर मुनाया जाए और नाम रखा जाए यानि जो भी बच्चा पैदा हो रहा है वो उस अकीके उस जनवर के नाम पर अभी गिर्वी है यानि उसका सद्का उतारना चाहिए लेकिन हमारा तरफ से अमल क्या है कि हकीके को भी एक रस्म की रस्का और रिवाज की शक्ली दे दिये और उस मौके पे तो यह कहा जाता है कि अभी हैसियत नहीं है जब हैसियत होगी तो बहुत धून धाम से करेंगे और फिर दध्यार वाले यह उमीद करते हैं कि नन्यार वाले याकिके के इस मौके पे तोफों के जड़ी लगा दे और नन्यार वाले भी इस अमल को बड़ी पाबनी से करते हैं और जादा से जादा तोफे दध्यार वाले यानि बेटी को दमात को, बेटे को हर तरह का समान देते हैं ये अमल है हमारा कि शरियत पर तो नजर ही ने डाल रहे हैं और रिवाजों को बड़ी पाबंदी से अदा करते चल जा रहे हैं एक और मसला है इसी तरह मिराज का मसला ये वो मसला है जिसकी तरफ हम कभी तवज्जों ही नहीं देते जबकि ये अल्ला का ऐसा हुप्म है जिसका अल्ला सुबहन दाला ने कुरान में तफसील ही बयान किया है ऐसा अल्ला सुबहन दाला ने बहुत सारे हुप एकाम बता हैं लेकिन उसको किस तरह से अंजाम देना है ये हमें हदीस की रोशनी में पता चलती है लेकिन मिराज का बटवारा किस तरह से हो किस तरह से ये distribution हो इसका पूरा तफसीर अल्ला सुभान ताला ने कुर्णान में उतार दिया कुर्णान में इसका जिक्र इस बात की दलील है कि ये हुक्म हमारे लिए कितना एहम है लेकिन अफसोस हम इस होक्म को न मानते हैं और न मानना चाहते हैं पहले तो अक्सर हम ये समझते हैं कि वारिस तो सिर्ड बेटा ही है बेटी का तो कोई ह Latino की नहीं है और अगर कोई जानता भी है तो वो उस पर अमल नहीं करता जबकि आल्लाह की रसोल सोल अल्लाह उर्सलम ने फरमाया हजदुलविदा के मौके पर कि तमाम हगदारों को हक मकररर कर दिया गया है अब कोई किसी वारिष के लिए वसियत ना करे यानि किसको कितना मिलना है कौन हगदार है ये सब अल्ला सुभानों ताला ने खुद उताय कर दिया है अब हमारे अफ्तियार में कुछ नहीं है कि हम किसको दें और किसको ना दें अगर पुरान का मुताला करें तो आठ जगा पर आठ जगा पर इसका तफसीली बयान आता है सुरा सुरा बकरा सुर नमबर 2 आयत नमबर 280 में वसीयत के बारे में जिक्र किया गया है सुरा बकरा सुर नमबर 2 आयत नमबर 240 में शोहर की इंतिकाल के बाद बेवा को विरास में क्या हक है इसका जिक्र किया गया है सुरा निसा सुरा नमबर 4 है सब के सब के बारे में इसमें पूरा distribution लिखा हुआ है जैसे की simple एक example तान जाओंगी कि बेटे का हिस्सा बेटी के दो गुना है ऐसे सब का दे दिया गया आप उसको पढ़िएगा सुरे निसा सुरे निसा सुरे नमबर 4 आयत नमबर 13 में बताया गया कि जो इसके मताबिक पटवारा करेगा यानि अल्लहा के हुक्म की फर्मबरदारी करेगा उसको जन्नत की खुशी दी गई है सुरे निसा सुरे नमबर 4 आयत नमबर 14 में जो ऐसा नहीं करेगा उसको जहनम से आगह किया गया है सुरे निसा सुरे नमबर 4 आयत नमबर 33 में बता दिया गया है कि अल्ला ने हगदारों का हग मुकरर कर दिया है अब कोई बदलाओ नहीं हो सकता और सुरी निसास आद नमर 176 में बेहनों को भी उनका हग दिया गया है यानि भाई की मिरास में बेहनों का भी हग है ये भी तेह कर दिया गया है इसे पता चलता है कि मिरास का बटवारा कैसे किसकी हक में कितना आला है ये सब टै किया जा चुका है और हम खातिन के लिए खुशी की बात ये है कि हर दर्जा हमें मिरास में हक दिया गया है वो किसी मा काओ, बेटी काओ, बेहन काओ, बीवी काओ, बेवा काओ, सबको उनका हक दिया गया है लेकिन हमें इस बात का इल्म ही नहीं है और अगर जानते भी हैं तो तरसे अमल क्या है? आज हमारे मौश्रे में क्या रिवाज चल रहा है कि बेटी और बेहन को देहेज दे दिया गया, मिरास का हक अदा हो गया देहेज विरासत का बदलाओं कभी हो ही नहीं सकता है क्योंकि देहेज एक ऐसा रिवाज है जो इंडिन कुल्चर से एडॉप किया गया है या हिंदू ट्रेडिशन से लिया गया है जबकि मिरास में हक अल्ला का हुक्म है तो अगर हम इन दोनों का नाम एक साथ ले रहे हैं और इसको एक दूसरे का बदल बता रहे हैं तो गोया हम अल्ला के हुक्म पर इस ट्रेडिशन को इस कल्चर को तरजी दे रहे है बहुत बड़ा गुना है ये लेकिन हमें इस बात का इल्म ही नहीं है और एक बात और समझ में नहीं आती है जब दहेज देते हैं तो माबाग या भाई इस बात का पूरा खिया लगते हैं कि जितना जादा से जादा हो उतना दे दिया जाए बहन को या बेटी को इसके दो मकसद होते हैं एक तो ये कि बेटी को वहाँ जाके बेटी या बेटी को वहाँ जाके कोई जुलम सितम न सहना पड़े और दूसरा ये होता है कि जितना देंगे उतना नाम होगा यानि रियाकारी ये दो मकसद के तहर जादा से जादा देने की कोशिश करते हैं जब कि मिरास में बेहन और बेटी का हक मुकरर किया जा चुका है एक एक्चिल अमाउन बता दिया जा चुका है अब किसी भी वज़ा से उसको जादा करना और कम करना मुम्किन ही नहीं है ये हद Allla ने मुकरर किया है और अबी स्वाएन। अला फिर्माते हैं सुरह निसा सुरह निसा सुरह नम Tower 4 आयत No. 13 कि ये हद Allla की मुकरर की हुई है जो Allla और इसकी रसूल की फाहर बर्दारी करेगा उसको जनद में दाखिल कर दिया जाएगा ऐसे जनत में जिसके नीचे नहरे बह रही है और बेश्यक ये बहुत बड़ी काम्याबी है तो ये अल्ला ने ये हदे अल्ला ने मुकरर किया और इसी के दूसरी आयत याने सुरी निसा सुरी नमबर चाह आयत नमबर 14 में कह दिया जो ऐसा नहीं करेगा याने अल्ला के हुक्म की फर्म बरदारी नहीं करेगा उसको जहान्नम से आगा कर दिया गया है लेकि हमें इन बातों का इल्मी नहीं है हम तो बस ये समझते हैं कि जो अलादे नरीना है वही वारिस है उसी का हक है और इसी वज़े से माबाप की मिरास में से भाई बहन को नहीं देता और ना हम बहने और बेटी इस बात के लिए कोई सवाल करते हैं उससे के बरक्स अगर शादी में कोई रसम पूरी नहीं हुई है देज में थोड़ी सी कमी हो गई है तो हम बेटी और बेहन आते हैं अपने घर और शिकायते करते हैं कि ये रसम नहीं कही गई हमें सुनना पढ़ रहा है ये चीज नहीं दिया गई हमें सुनना पढ़ रहा है यानि मिरास का जो हक है उसके लिए तो कभी सवाल नहीं किया और देहेज में कमी हो गई रिवाजों में कमी हो गई तो इससे शिक्व शिकायत कर रहे है हमारा ये तरह से हमा जाहिर कर रहा है कि हम अल्ला की हुक्म को कितना एहमयत दे रहे है और रिवाज हमारे लिए कितना एहम है और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि हमें इस बात का इल्म ही नहीं है हम Quran को पढ़ते ही नहीं है हम जानते ही नहीं कि Allah स्भान ताला का हुक्म क्या है और Allah स्भान ताला ने हमारे लिए क्या हाक मुकर्रर कर रखा है और बस रिवाज जिस तरफ लेके चला जा रहा है चलते चले जा रहे हैं एक शेट याद आ रहा है पत्ता शाख से तूट कर बेवजन हो गया उड़ने लगा जिदर उड़ाने लगी हवा जी हाँ ऐसे ही हो गए हैं आज हम खुरान को तर्क कर दिया है और रिवाजों के बहाँ में बहते चले जा रहे हैं अब आएए जिन्दगी के आखरी मरहले पर आते हैं रिवाजों का ये सिलसला जिन्दगी के आखरी मरहलों तक पहुँचाता है हमें जी हाँ जिन्दगी का आखरी मसला आखरी मुकाम जनाजा या मयत मत का वक्त और ये वो वक्त होता है जब हम अपने होश में नहीं रहते हैं हमारे उपर गमों का पहाड सा तूटा पड़ा रहता है और इस आलम में होते हैं कि कुछ करने के लायक नहीं होते हैं उठा तक नहीं जाता है हमसे नमास का वक्त घुजर जा रहा है और हमने ताकत ही नहीं उठने की होश में ही नहीं है लेकिन फिर भी उस मौके पर क्या रिवाद चला आ रहा है हमारे याँ इसकी बड़ी पाबंदी रहती है जब भी किसी की मौत की खबर सुनते हैं या घर में कोई मौत वाकिय हो जाती है तो बस बेख्तियार होने लगते हैं और अल्ला से शिक्वे गिले करने लगते हैं जबकि उस वक्त हमें सबर से काम लेना चाहिए और हम गया कहते हैं या अल्ला हमारा तो सब कुछ लुट गया हमारा तो सब कुछ बरबाद हो गया और जिस वक्त जान निकल रही होती है यहां जाकनी का वक्ष जो होता है उस वक्त अपने आपको इतना बेबस महसूस करते हैं कि जैसे कुछ अख्तियार में नहीं है और बस बेस्बर होकर रोने लगते हैं जबकि उस वक्त में अल्लह की रसूल स. अल्लाहुलों की रदीश है कि मुशकात में मुस्लिम की हवाले से है हदीश नमबर 1527 में कि जब भी अपने मुर्दे यानि जाकनी की हालत में अपने मुर्दे को ला इलाह इल्लाह पढ़ने की तल्कीन करो यानि उस वक्त उसे कहो कि वो ला इलाह इल्लाह पढ़ता रहे और सुरह यासीन की तिलावत के लिए कहा गया सुरह यासीन की तिलावत का मकस्द यानि इसकी हिकमत क्या है कि सुरह यासीन कुरान का दिल है और ये इमानियात सलासा पर बेज़ है यानि इमान बिल्लाह, इमान बिर्सूल और इमान बिल्आखरा यानि ये वो सुरत है जो हमारे इमान को पुखता करती है अल्ह पर इमान को रसूलों के रसूलों पर इमान को और आखरत पर इमान को और जागनी का वक्त यानि जिस वक्त जान निकल रही है उस वक्त एक इस शख्स इस दुनिया से रुखसत हो रहा होता है और अपनी उख्रवी जिन्दगी में गदम रख रहा होता है उस मौके पर इस सुरह की तिलावत उसके एमान को और मजबूत करती है और इस दुनिया से जाने की तकलीफ, इस दुनिया की मुखबत को कम करती है और आखरत से लगाओ को बढ़ाती है और मैं यह समझती हूँ कि यह मकसद तभी अदा होगा जब उस शक्स को सुरह यासीन का माईने समझ में आ रहा हूँ जब वो इस बात को समझ रहा हूँ कि उसमें क्या जिक्र किया गया है तो शरियत के हिसाब से तो यह होना चाहिए कि सुरह यासीन बुलंदा आवाज में माईने के साथ पढ़ा जाए लेकिन हमारा तरजी अमल क्या होता है कि जिस वक्त जा निकल रही होती है उस वक्त सुरह यासीन की तिलावत तो करवाई जाती हो बहुत जोर शोर से कहा जाता है कि तो रो नहीं सुरह यासीन की तिलावत करो जोर से करो इस वक्त फरिश्टे यहां मौजूद हैं फरिश्टे सुन रहे हैं गोया फरिश्टों को सुनाया जाता है अगर हम मौयने के साथ सुर्यासिंग की तिलावत करेंगे तो यकीन मानिए हमें पर उस वक्त सबर करना आसान हो जाएगा उस बाइसे इबरत मौत पर और जब ये मौत वाकए हो जाती है यानि जब हो जाती है तो हम अपने रफ से कि हुक्म पे सब्र करना तो दूर है सब्र करना तो उस वक्त सबसे मुश्किल काम हो जाता है बल्कि शिक्वे शिकायत करने लगते हैं क्या कहते हैं अल्लाह हमारा तो सब कुछ लुट गया अब हमारे पास तो कुछ बचा ही नहीं यहां तक कि मौत की तमना कर बैठते हैं क्या कह देते हैं कि काश हमें ही बुला लिया होता आप सब्र स्लम की حदीशे मुसलिम के हवाले से मिशकात में दर्ज है पेज नंबर 343 अबर 1528 में आप सब्र स्लमने फर्माया कि इस वक्त अपने नफ्स के लिए अच्छाई की दुआ करो क्योंकि इस वक्त, तुम जो कहते हो, उसे फरिष्टे आमिन केहते हैं जरा सोचे, कि इस वक्त, हम लोग क्या-क्या बैयान करते हैं, और उन सब अलफाज पर फरिष्टे आमिन कह देते हैं और इस मौत वाक्य हो जाने के बाद जो सबसे अहम काम होना चाहिए शरीय जिसका हख्म देती है वो है कर्स की अदाइगी के लिए जल्दी करना यानि जो शक्स जिसका इंतकाल हुआ है उसका कर्स जल्ससे जल्द अदा हो जाएए लेकिन हमें से अक्सरे सीज से बिल्कुल गाफिल होते हैं कि जिस रक्स का इंतिकाल हुआ है उस पर पर्ज है भी या नहीं और अगर हमारे इल्म में होता भी है तो हम यह कहते हैं अभी तो इस मौके के तमाम काम को करना जादा जरूरी है ना पर्ज तो अदा हो जाएगा और जबकि आप सल्ली लाह ओले सल्म ने एक मक्रूस की जनाजे की नमाज तब तक नहीं अदा की जब तक कि उसका कर्ज नहीं अदा हो गया आप सल्ली सल्म की हदीश है तिरमजी पेज नमबर 397 में फरमाया कि एक मौमिन की जान उसके कर्ज के साथ तब तक लटकी रहती है जब तक कि उसे अदा न कर दिया जाए यानि कि अगर हम अपने अजीज की रूह को सुकून देना चाहते हैं तो हमें उसके कर्ज के अदाईगी के लिए जल्दी करना चाहिए और इसके लिए एक और होक्म हम पर लाजमी हो जाता है वो ये कि हम अपने मौामलात को अपने करीवी जो भी करीवी रिश्दार है उसका जिक्र क्या करें यानि जैसे बीवी अपने शोहर से शोहर अपने बीवी से बाप अपने बेटे से बेटा अपने बाप से इस बात का जिक्र करता रहे कि वो क्या मौमलात उसके साथ पेश आ रहे हैं कि गोया अगर कोई कर्ज वगरा हो तो उसके अजीज और कारिब उसका इल्म रखते हो और अगर हम इस बात को नहीं शेयर करेंगे तो मौत का कोई भरोसा नहीं और जब मौत आ गई और इल्मी निरात उमक्रूज जो कर्ज जिस रूफ पर कर्ज होता है वो काम्याव नहीं हो रही है इसके बात जब इंतकाल हो चुका है तो अब जो हुक्म है जो नेक्स्ट इस्टप होता है वो खुसलका होता है यानि मैयत के खुसलका